यस बुक में से हम एक्जांपल देखते हैं कंसर्प्ट आरड़ी हमने पूरे पूरे एक्ससाइज में यूज होंगे वह सारे concept हमने समझ लिए करक्त ओक याद रह गया ना ओक चलो तो स्टार्ट करते हैं देखते हैं एक्जांपल एट क्या बूल रहे हैं find the variance of the following data सबसे देखो क्या पूछा है variance पूछा है मतलब तुम्हें square root नहीं करना है ओके चलो अब पहले check करो ungrouped है या grouped है तो भाई frequency तो है नहीं ungrouped data है ungrouped data है एक ही formula है जो हमने पढ़ा क्या कि directly standard variance find करना है ना तो sigma square find करना है दन तो क्या है summation of say x i minus x bar to the whole square और यह क्या था one by दन यह formula है तो directly formula अप्लाई कर दो तो formula अप्लाई करने के लिए क्या कर सकते है हम थोड़ा जितना उतना easy करने के लिए क्या कर सकते है एक सबकुछ given है लाइन में क्या देख लो 10 12 14 16 18 सबकुछ sequence में यह chronological order में ठीक है then n तो n पी पता चल गया है का हम गिन सकते है एक बार एक बार में on group data में तो क्या है बाई डिरेक्ली गिनो एक दो ती चार पांच छे साथ आठ नो दस दस है मतलब क्या 10 मतलब divided by 10 होगा यह सबका सम करो divided by 10 तो तुम्हें क्या मिल गया एक्स बार डन ओके तो यह एक्स बार मिल गया अब एक्स बार मिल गया तो that's it एक्स बार मिल गया value put करो answer आ गया खता है खता है डन एक्स बार मिल गया न तो एक्स बार कैसे मिलेगा 6 प्लास 8 प्लास 10 प्लास 12 प्लास 14 प्लास 16 प्लास 18 प्लास 20 प्लास 22 प्लास 24 divided by 10 तो यह क्या मिला मुझे एक्स बार मिल एक्स बार की value यहां put करो तो पहले के लिए एक्स बार कितना आ रहा है एक्स बार आ रहा है 15 तो 15 के लिए लिए लिखते है चलो एक्स ज़िए तो 6-15 तो 6-15 कितना उज़ाएगा ? से 4 & 5 9 तो 9 का स्कौर्ट पर माईनस नाइन का स्कुर्वर कितना हो जाएगा 81 फिर दूसरे के लिए 8 माईनस 15 तो 7 7 का स्कुर्वर 49 ओके तो वो वो सब करते रहे ना है और फिर प्लस करना है और डिवाइड़ बाई- ale e n मतलब 10 है तो divided by 10 करना है वो कितना आ जाएगा 15 तो divided by 10 मतलो उपर सम कितना आएगा 51 है क्या बढ़कर उपर divided by n करना है तो divided by n करोगे तो उपर तुम्हारा answer यही आएगा क्या आएगा 1 एक्स बार तुमने find किया तो x बार कितना आया 50 ओके और divided by n तो standard deviation तुम्हारा 15 नहीं आएगा मैं अभी क्या सुच रहा हूं मैं तो 15 देख रहा था 15 तो तुम्हारा x बार आ रहा है अब x बार की value यहां पर put करते जाओ तुम्हारा कोई नगोई standard deviation कोई नगोई मतलब जो भी आ रहा है तो standard deviation भी तुम जुन सकते हो और variance कितना आया तुम्हारा 33 यहां आते हैं लेकिन यह समझ में आ गया ऐसे हम solve कर सकते हैं अब बुक ने जो find किया उस तरह से जाने है क्या बूल रहा है कि उन्हें डी आई भी find किया मतलब कि हमें पता है कल भी हमने देखा था first exercise में भी हमने देखा था कि mean find करने के लिए हमने 3 method यूज की एक method अभी ज of the numbers okay total numbers ये एक method दूसरी अगर frequency given है तो summation of fi xy divided by summation of fi ये दूसरी थी तीसरी method थी हमारी assumed mean method जिसमें हमने xy में से किसी एक को assume mean मान लिया था okay तो assume mean का formula क्या था हमारा ये प्लस पूलो करेक्ट ओके ये था plus summation of fi di okay summation of fi di upon summation of fi into h ये formula था तो इसमें di क्या था di था हमारा xi minus a divided by h done तीन method थी तो तीन में से एक method तो हमने use कर ली second method हम use नहीं कर सकते क्यूं क्यूंकि उसमें x bar find करने के लिए हमें fi चाहिए fi xi fi xi आता है और अगर तुम fi नहीं लोगे तो तुम फिर ये ही formula बन गया अगर ये पहली method थी अभी दूसरी method दूसरी method में क्या था x bar is equal to summation of fi xi divided by n और से summation of fi वही था done ये second method थी लेकिन यहां से अगर x by find करे तो fi तो fi को निकाल दो fi को निकाल दो तो फिर ये ही formula बन गया na summation of xi divided by n तो वो तो ये जो अभी किया ये ये क्या किया वही तो किया summation of xi divided by n वही किया तो वही method बन गई तो पहली और दूसरी method तो सेम हो गई पका समझ में आ रहा है sure अभी तीसरी method तीसरी method कौन थी? assume mean method कौन सी थी method so x by is equal to assume mean a plus say summation of i is equal to 1 to n यहां पर था हमारा yes fi di divided by summation of fi into h ये हमारा formula था तो sir लेकिन हम ये method यूज करनी हो तो करेंगे कैसे? fi तो है नहीं हमारे पास तो जैसे हो भी मैंने तुम्हें बताया कि यहां से fi निकाल दो तो भी हमारी done समझ में आया है तो देखो इन्होंने क्या किया है directly कि summation of as you mean तो summation of say di into h इन्होंने n किया है क्या? यहां यहां पर n किया है मतलब summation of fi यह n जो है वो जैसे कि इसके पहले वाले formula में यह हमने fi निकाल दिया लेकिन यह n को नहीं निकाला नीचे Summation of fi तो रहा ही था correct ओके वैसे ही अब क्योंकि n और fi do sum कर दो तो दोनो एकी है Sum कर दो summation of fi is equals to n अगर sum कर दो fi का तो दोनो एकी है लेकिन अगर मैं sum ना करो सिर्फ fi बोलो that is not equals to n Summage मैं क्यों लिया है ओके पक्का पहले मैंने बोला कि नहीं लेंगे लेकिन क्यों लेंगे now you understand the formula अगर हमने fi निकाल दिया तो fi तो हम निकाल सकते हैं कि यहां से fi हमने निकाल दिया तो क्यों यह तो fi di वो तो single fi था न वहां का summation किया था लेकिन यह summation of fi तो क्या शो कर रहा है n शो कर रहा है तो n लिखना है done ओके तो n हमने लिख दिया तो यह दूसरी मैथर्ड हो गई यह दूसरी मैथर्ड हो गई तो इसमें assume में जो भी हमाली x i थी उसमें बीच में कोई भी ले लो या यह पूरा का पूरा है उन्होंने कौन सा लिए है 14 एक दो तीन चार उपर है एक दो तीन चार पांच है 6 नीचे है तो ठीक है हम 16 भी ले सकते है 1 2 3 4, 1 2 3 4 5, हाँ 4 5 ही तो हुए, 1 2 3 4 5 करेक्ट है, 14 लिए है, ऊपर 4 लेटा है निचे 5 लेटा है, correct? इवन होंगे तो ऐसे ही लिन पड़ेंगे न, और होंगे तो उपर निचे सेम से माझें, assuming ले लिए, अब दीए है find रहे, ज्य है, टो है मरे पास, x i minus as you mean divided by h अभी h कहां से लेंगे यह x i को देखो 6, 8, 10, 12, 14 तो क्या होगे 2 तो divided by 2 आया समझ में? पक्का हमने ऐसे short में खतम कर दिया आप ऐसे तुम short में खतम कर सकते हो कोई problem नहीं है कोई problem नहीं है लेकिन यह d i वाली method तुम कभ यूज करोगे जब तुम f i d i easily कर सको तो मतलग f i d i in the sense frequency तो यहाँ पर है नहीं लेकिन तुम से हम जो d i यूज करते थे थे ना हमारी यह जो assuming वाली method है यह हमारी जो assuming वाली method है यहाँ से तुम f तो निकाल लोगे लेकिन यह summation of d i तो summation of d i करोगे तुम कुछ multiply करना आया है यह नहीं तो और easy हो जाएगा कब और easy हो जाएगा जब तुमारी x i की value बहुत ज्यादा बड़ी बड़ी होगी तब जब तुमारे पास x i है 50, 50, 100 150, 200 250, 300 ऐसा बड़ा x i है तो अब यह सारे x i का sum करना पड़ेगा अगर यह method simple method यूज कर रहे हो तो सबका sum करना पड़ेगा लेकिन उससे fast क्या हो जाएगा उससे fast तुम्हें एक assume mean ले सकते हो कि यह उपर नीचे वाला यह suppose 500 मेरा assume mean है फिर तुम di find कर सकते हो तो di find कर लिया x i minus assume mean divided by h और h करोगे तो भी 50 या 100 नीचे आएगा value और छोटी हो जाएगे तो वो जो बड़ा सा sum करना पड़ेगा ना वो नहीं करना पड़ेगा समझ में answer दोनों में same आने वाला है answer में कोई change नहीं है मैंने तुम्हें बोला कि हम firstly यह method से कर लेंगे C answer आएगा करना हूं तो कर सकते हैं देखो इन्हों हम deviation से किया है हम simply करते हैं तो कितना आया 6 यह क्या है या अब यह ऐसे ही कर देते हैं 6 & 8 14 49 & 24 24 & 12 24 & 12 36 36 & 14 50 50 & 16 66 66 & 8 66 & 8 64 & 84 84 & 94 104 & 106 116 & 126 126 & 130 & 150 उपर कितना आया 150 सबका सम कितना आया 150 टोटम कितना है 10 आ गया 10 15 Done हमें standard deviation निकाला था तो standard deviation देखो X बार सेव नहीं आया तो DI method use q की थी X बार find करने के लिए X बार find कर नहीं X by E sigma के formula में कहां है DI है नहीं DI q use किया था X बार find कर दिया फटा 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 भी कर दिया दर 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 okay 15 सेम आया तो अभी under तो सेम ही आयगा न 1 by N समेशन of say XI minus X bar to the whole square यह था हमारा formula तो करता हम X bar 15 है उनका भी 15 है हमारा भी 15 आंसर से भी आना वाला है understood समझ में आया है और भी as you mean method यूज कर सकते है in short समझने की बात यह है कि अगर frequency given ना हो तो भी तुम ungroup data के लिए as you mean method यूज कर सकते हो understood समझ में आ गया है हो जाएगा okay कर दो कर दो